हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome to the very very important market updates. क्या यहाँ पर बिटकॉइन जो है वो ब्रेकआउट करने जा रहा है? कौन सी ऐसी रीजन है जिसकी वजह से मार्केट जो है वो पंप हो रही है? देखो, आप सबको पता है मैं करंटली पाकिस्तान में नहीं, अपने स्टूडियो में नहीं हूँ, लेकिन मैं फिर भी आप लोगों को अप टू डेट रख रहा हूँ अपने TELEGRAM के ऊपर। और अगर आप लोगों का TELEGRAM नहीं चलता तो you guys can join our free Discord server और फ्री WhatsApp ग्रुप। तीनों का लिंक आपको एक नीचे वेबसाइट का लिंक मिलेगा। उस वेबसाइट पर जब आप जाओगे ना तो आपको TELEGRAM, WhatsApp सब कुछ मिल जाएगा। मेरी आपको रिकमेंडेशन ये कि आप WhatsApp number, WhatsApp channel join कर लो, ग्रुप नहीं है। चैनल में ये होगा कि जाकर आप जस्ट नोटिफिकेशन इनेबल कर लेना। TELEGRAM चलता है तो TELEGRAM ज्वाइन कर लो, वरना DISCORD सर्वर ज्वाइन कर लो। तीनों जगह हम लोग सेम अपडेट्स आपको दे रहे हैं। और तकरीबन आप देखेंगे मैं कब से आप लोगों को लगातार अपडेट्स यहाँ पर दे रहा हूँ कि BTC must need to hold 56,500 और BTC must need to break $62,000। इसके अलावा एयर ड्रॉप्स का कंटेंट हो गया, सारी चीज़ हो गई। कल भी मैंने तुम लोगों को बताया कि मैं क्या बाय कर रहा हूँ और आज भी हम देखेंगे कि कौन से ऐसे ऑल्ट कॉइन्स हैं जो कि हमें अच्छे प्रॉफिट्स दे सकते हैं। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटा सा लाइक एम हम रखते हैं। आज की वीडियो का लाइक एम हम रखते हैं 300। देखो मैंने काफी टाइम से लाइक एम रखवा नहीं रहा था, तो तुम लोग पता है वीडियो पे कितना लाइक करते थे, 95 व्यूज वीडियो पे 5 के लाइक्स कितने, 100 लाइक्स। तो भाई अगर 1 के व्यूज आ रहे हैं तो एटलीस्ट एटलीस्ट 200 लाइक्स तो होने चाहिए ना एक वीडियो के ऊपर। तो इसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने आज का लाइक एम जो है वो सेट किया, वो 500 लाइक्स का किया। तो मैं 5 तक गिन रहा हूँ, सारे के सारे लाइक करो, 1 2 3 4 एंड 5। लाइक कर दिया ना तुम सबने यार, देखो कर दो, तुम्हारे लिए बिल्कुल फ्री है, मुझे इससे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन जो है वो मिल जाती है। अच्छा, अगर हम चलकर देखें एक चीज़, यहाँ पर बीटीसी जो है वो एक डिसेंडिंग ब्रॉडनिंग वेज जो है वो फॉर्म कर रहा है। अब आप कहोगे मुबशिर भाई क्या यहाँ पर हमें पैटर्न्स के ऊपर रिलाय रहना चाहिए, क्योंकि आपने तो कहा था कि पैटर्न्स हमारे पास बहुत कम फॉलो होते हैं। हाँ, ऐसी बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि लास्ट वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बताया था कि बेयर फ्लैग मार्केट के अंदर बन तो रहा है, बट यहाँ पर मैं वेट करूंगा कि fifty six, fifty six thousand five hundred यहाँ पे एक बार ब्रेक डाउन हो जाए। जब तक वो ब्रेक डाउन नहीं होता मैं इस पैटर्न के ऊपर रिलाई नहीं करूंगा, क्योंकि मार्केट जो है वो आपकी कुछ ट्रेंड लाइन्स के ऊपर नहीं चलती है। लेकिन अभी भी अगर हम करंटली जाके देखेंगे तो बीटीसी की स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म कर रहा है, जिसको हम कहते हैं डिसेंडिंग ब्रॉडनिंग। ठीक है, डिसेंडिंग ब्रॉडनिंग में हम थोड़ा सा मार्केट के अंदर स्लाइटली नीचे की तरफ जाते हैं, आपका एक डाउन ट्रेंड भी कह रहा है या ब्रेकआउट कर रहा है, बट ब्रेकआउट्स के ऊपर हमें यहाँ पे अब रिलाई नहीं रहना है, क्योंकि मार्केट के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्रूशियल चीज़ है जो मैं देख रहा हूँ। अब आप देखोगे, मैं आपको काफी टाइम से कह रहा हूँ कि sixty two thousand, sixty two thousand reason क्या है। देखो इवन के मैंने कल की वीडियो में भी, कल वॉइस नोट्स में भी मैंने तुम लोगों को प्रॉपर मार्केट अपडेट्स दी, उसके अंदर भी मैंने ये कहा, इससे पहले भी लगातार मैं कहा जा रहा हूँ कि 62,000, भाई देखो $62,000 जो है ना वो तुम्हारी एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाती है। काफ़ी लोगों को इशू होता है मैं तुम्हारी, आपकी, तेरी बोलता हूँ, तो देखो तू, मैं, आप, ये सब मुखातिब होने का तरीका एक है। ये उर्दू में तू कहना बदतमीज़ी कहलाती है, या उर्दू में तुम कहना शायद बदतमीज़ी कहलाती है, उर्दू में आप कहना अदब कहलाता है, बट हर जगह आप तू ही कहते हो। ठीक है, आ, इन चीज़ों से कोई चीज़ मैटर नहीं करती। आपका काम है यहाँ पे काम सीखना। मैं यहाँ पे आपको तहजीब सिखाने के लिए नहीं बैठा हुआ कि आपसे बात करूँ, तुमसे बात करूँ। मैं तुमसे बात करता हूँ क्योंकि दोस्तों से आप कैसे बात करते हो, अब यार तू कैसा है भाई, अभी तुम कैसे हो, तो तुम सब मेरे दोस्तों की तरह हो। ठीक है, तो मैं तुम लोगों को अब फ्रेंडली ट्रीट करता हूँ। ठीक है, आ, बाकी अगर किसी को बुरा लगता है तो I am sorry, but मैं ऐसे ही बोलता हूँ, ये मेरा नेचर है। मैं यहाँ पर फेक नहीं बनता, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर अब एक सीन चलते हैं हम लोग, ठीक है, बीटीसी के अंदर। यहाँ पर आपको क्या करना है, जाकर से वीकली चार्ट ओपन करना है। और आपको याद है वीकली चार्ट के अंदर बीटीसी हमारे पास एक डबल टॉप जो था वो पैटर्न फॉर्म कर रहा था, याद है आप सबको? एक पैटर्न फॉर्म कर रहा था, मतलब हमारे पास first top, second top, then ये एरिया हमारे पास नेक लाइन थी, ये डिमांड जोन हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट नेक लाइन हुआ करती थी, याद है ना सबको? अभी देखो, अगर हमने इसके नीचे क्लोज की थी वीकली, वीकली हमने रैली इसके नीचे क्लोज की और क्लोज करने के बाद आज हम लोग इसको रिटेस्ट करने जा रहे हैं। अब ये एरिया किस एरिया के ऊपर आके बैठता है? एग्जैक्टली सिक्सटी टू थाउजेंड डॉलर्स। तो यहाँ पर देखो भाई बहुत बुरे तरीके से फेक आउट भी हो सकता है, क्योंकि ये इतनी इंपॉर्टेंट सपोर्ट थी ना जो कि बीटीसी को फेब्रुवरी से होल्ड करवा रही थी। यहाँ पे अगर आप बाउंसेस देखोगे एक दो तीन चार पाँच और छः, पाँच से छः दफ़ा यहाँ पे वीकली लेवल के ऊपर बाउंस आया और मार्केट ने इसके नीचे वीकली क्लोजिंग कर दी। देखो पहले हम नीचे गए थे बट हमने क्लोजिंग नहीं की थी, इस बार क्लोजिंग की। अब पॉसिबिलिटीज यही है कि जब डबल टॉप बनता है हमारे पास, कॉइन अपना नेकलाइन ब्रेक करता है, इसके बाद रिटेस्ट करके डंप करता है, तो ये भी इस पैटर्न का हिस्सा हो सकता है। So be careful on your trades. अभी अगर आप जाकर मुझसे देखोगे तो ऑल्ट कॉइन्स बिल्कुल भी पंप नहीं हुए। इवन के रीजन ये है कि हमारे पास बीटीसी डोमिनेंस जो भी चल रही है वो यहाँ पर चल रही है आपके पास करंटली अपनी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट के ऊपर, और इसकी एक ऐसी सपोर्ट है अगर इसने सपोर्ट को नहीं ब्रेक डाउन किया, नहीं कुछ किया, तो यहाँ पर मार्केट का हाल बहुत बुरा हो सकता है। काफ़ी तकरीबन अगर हम चलकर देखेंगे कि अक्टूबर छः महीने से ऑलमोस्ट ये सपोर्ट होल्डेड है। डोमिनेंस बीटीसी का गिरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ऑल्ट सीजन के लिए, मैं अगेन एंड अगेन रिपीट कर रहा हूँ। और ये करंटली आपके पास सपोर्ट बनाकर बैठी हुई है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा बीटीसी गिरे बढ़े, ये अपने जोन के अंदर जो है वो सेफली बैठी हुई है। और यही एक्सपेक्टेड है कि क्यू फोर के अंदर डंप करेगी, जो हमने ऑल्ट कॉइन्स पिक किया वो अच्छा जा सकते हैं। एक और चीज़ के ऊपर अपनी नज़र रख लेना, that is others dominance. Others dominance के साथ साथ आप छोड़ो टोटल थ्री को देख लो। टोटल थ्री हमें बताता है कि ऑल्ट्स का मार्केट कैप क्या है, इथेरियम बीटीसी को वगैरह को निकाल कर ये हमें दूसरे कॉइन्स का मार्केट कैप बताता है। तो ये भी हमारे पास एक इंपॉर्टेंट जो है वो रेजिस्टेंस के ऊपर जो है वो बैठा हुआ है, तभी ऑल्ट्स के अंदर कोई मोमेंटम नहीं आ पा रहा। ये हमारे पास एक प्रॉपर ब्रेकआउट तब करेगा, प्रॉपर एक रैली तब देगा जब डोमिनेंस गिरेगी, बीटीसी अपना 62 के वाला एरिया जो वो फ्लिप करेगा, तब हम ऑल्ट्स के अंदर कुछ मोमेंटम देख सकते हैं। फिलहाल ऑल्ट्स को अगर आप जाकर देखो तो हमारे पास बिल्कुल भी पंप नहीं हुआ है। अब हमारे पास एक लिस्ट हमने आपको कल दी थी, इसके अंदर आपको किस तरीके से डाइवर्सिफाई करके चलना है। देखो सबसे पहले कल मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई थी। एक और चीज़, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इस बंदे को अप्रिशिएट करना चाहिए, क्योंकि जब कल रात को ट्रंप को गोली लगी थी तो बीटीसी एकदम से 58,900 से गिर के 58 के ऊपर आके गिर गया, मतलब इतना मिनट। और उस वक्त मैंने क्या था कि क्यों मार्केट डंप कर रही है इसको गोली लगने की वजह से। रीज़न ये कि ये जो क्रिप्टो को लेकर है ना ट्रंप, ये काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। इसने यही कहा है कि आ गया तो ईटीएफ्स भी अप्रूव करवाएगा और ये काफ़ी ज़्यादा फेवर में क्रिप्टो की। इसके आने से आप समझ लो क्रिप्टो का गोल्डन एरा स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे ही कल इसको गोली लगी ना तो यहाँ पर चीज़ें डिक्लेयर हुई। अब जो बाइडन के एरा के अंदर आपने देखा कि किस तरीके से बड़ी बड़ी मशहूर क्रिप्टो करेंसीज को सिक्योरिटी डिक्लेयर कर दिया गया, किस तरीके से गैरी गेंसलर जो था वो हमारे पास मैनिपुलेशंस करता था मार्केट के अंदर, अपनी खुद की ट्रेड्स ओपन करके वो लेक्चर्स देता था आके, तो ये सारी चीज़ें। प्लस उसके दो मिनट बाद क्या हुआ, न्यूज़ निकल कर आती है कि जो उस बंदे ने ट्रंप के ऊपर गोली चलाई थी उसको एक उसके गार्ड ने शूट जो था उसने मार दिया। और सुबह मैंने ये कहा कि हमें इस बंदे को अप्रिशिएट करना चाहिए क्योंकि इसने हमारे पोर्टफोलियो को मजीद पचास परसेंट गिरने से जो है वो बचा लिया। वैसे तो ये कॉपीड है, मैंने ग्रुप में देखा तो वहीं से उठा लिया, बट मुझे चीज़ अच्छी लगी कि हमें इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। तो ये रीज़न है। अभी अगर आप देखोगे मार्केट में तो हमें थोड़ा सा टेक्निकल्स के ऊपर चलना पड़ेगा क्योंकि फंडामेंटल सारे निकल गए। सीपीआई डेटा भी अच्छा आ गया, Germany is now out of bitcoin, तो वो मैनिपुलेशन कर ही नहीं सकते अब मार्केट के अंदर। Now we need to look for कि बीटीसी कब सिक्सटी टू के को ब्रेक करे, हमारे पास डोमिनेंस कब गिरे और कब दूसरी कॉइन्स का जो मार्केट कैप है वो अच्छा ब्रेकआउट करे। तो जो कॉइन्स मैंने सेलेक्ट किए हैं, जो मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि इन कॉइन्स के ऊपर ही अपनी जो है कृपया करके नजरें रखना। अब मैंने इसके अंदर तीन कैटेगरीज बनाई। सबसे जो पहली कैटेगरी है ना, उन लोगों के लिए जो कि रिस्क बहुत कम लेना चाहते हैं, वो लॉस नहीं बर्दाश्त कर सकते और बिल्कुल सेफ चलना चाहते हैं। तो देखो अगर सेफ चलोगे तो प्रॉफिट भी कम ही होगा। तो उसके लिए मैंने दो कॉइन्स बताया। सबसे पहला एथेरियम। एथेरियम की फर्स्ट बाइंग हम सबने आपके साथ ही की है, मैंने भी की है थ्री जीरो एट जीरो के ऊपर। वैसे हमारी बाइंग इक्कीस सौ के ऊपर थी और फिर हमने फोर थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर भेज दी थी, ये बता कि भाई ईटीएफ अप्रूव होगा तो गिरेगा, क्योंकि बीटीसी भी ईटीएफ भी गिरा था। फिर हमने फर्स्ट अपनी बाइंग जो बनाई वो तीन हज़ार अस्सी पे बनाई, दूसरी हमने अट्ठाईस सौ नब्बे पे बनाई। अभी हमारी जो एवरेज बाइंग बनी हुई है वो कुछ हमारे पास उनतीस सौ नाइन्टी फाइव डॉलर्स के आसपास है और अभी बत्तीस सौ के ऊपर एथेरियम चल रहा है। So we are in profit. I will sell Ethereum in parts like thirty eight hundred, forty two hundred और फोर्टी फाइव हंड्रेड, क्योंकि मैं एथेरियम में अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ ब्लैक रॉक, वल्करी, गैलेक्सी इनको सब है। तो एक सेफ ऑल्ट कॉइन जो है वो बन जाता है। जाहिर सी बात है हमारा पैसा ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी थर्टी परसेंट पंप कर सकता है क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई कैप सेकंड नंबर पर कॉइन है। And the second one is chain link. Chain link मेरी हर डम के अंदर एक रिकमेंडेशन होती है और इससे मैंने बहुत पैसा बनाया है, खास करके बेयर मार्केट के अंदर। चेन लिंक देने के पीछे मेन रीजन ये कि ये कॉइन वाहिद ऐसा कॉइन है मार्केट के अंदर जो कि बहुत मैच्योर कॉइन है और अपने लेवल टू लेवल के अकॉर्डिंग जो ये चलता है। अब चेन लिंक की एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है कि ये अपने जोन्स को मेंटेन करता है, बाकी ऑल्ट्स की तरह गिरता नहीं है। इवन के बीटीसी अभी इतना गिरा नहीं गिरा। इवन के लास्ट बेयर मार्केट जब बीटीसी चौदह पंद्रह हज़ार की तरफ आ गया था, ये कॉइन छह डॉलर से नीचे नहीं जाता था और इस कॉइन ने छह डॉलर से बार बार ये बाउंस लेता था और ये चले जाता था दस डॉलर के ऊपर। इसने तकरीबन आठ से दस बार मेरा पैसा जो है वो आप समझ लो डबल किया होगा, लेकिन मैं इसके अंदर बहुत कम स्कैल्पिंग करता था। इसने क्या किया, यहाँ पे लेवल टू लेवल पूरा एक्यूमुलेशन जोन बनाया, ब्रेकआउट। अब exactly same level to level ये यहाँ पर चल रहा है। यहाँ पर क्या कर रहा है, ये तकरीबन आपके पास साढ़े ग्यारह के ऊपर आता है और तकरीबन यहाँ से बाउंस होकर चले जाता है सोलह सत्रह डॉलर के ऊपर। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने तकरीबन आपके सबके साथ मैंने कहा था कि इसको उठा लो लाइव स्ट्रीम के अंदर, ऑलमोस्ट इलेवन पॉइंट एट के ऊपर मेरी इसकी बाइंग है। करंटली ये कॉइन अपनी डिमांड जोन के ऊपर है, वहाँ से बाउंस भी कर रहा है। अगर वही बात आ गई B T C sixty two K को ब्रेक करता है, डोमिनेंस हमारे पास गिरती है, तो ये कॉइन ईजिली आपको रैली दे सकता है फिफ्टीन टू सिक्सटीन डॉलर तक ही, इतना गिरता नहीं है। तो सेफ ऑल्ट कॉइन में जाहिर सी बात है ये भी प्रॉफिट आपको कम देगा। इसके बाद जो सेकंड कैटेगरी है हमारी, जो कि थोड़े मिड कैप्स कॉइन जिसके अंदर हमने रखे हैं अच्छे यूज केस के साथ, उसके अंदर ये है कि आपके पैसे जो है वो सेफ तो है, लेकिन कॉइन के गिरने के चांसेस बन जाते हैं कि कॉइन क्योंकि मार्केट की मैनिपुलेशन की वजह से थोड़े से अजीब चल जाते हैं। तो इसमें सबसे पहला coin PHB as usual, PHB is of best AI coin. सबसे पहली बाइंग हमने इसकी 0.6 पे की थी, फिर फोर डॉलर के ऊपर हमने इसको सेल करके फाइव एक्स करके हमने अपने लिए गाड़ी खरीदी थी, जिसकी वीडियो आप सबको याद है। अगेन पीएचबी को मैं वापस उठाया वन पॉइंट सिक्सटी के ऊपर और अगेन वन पॉइंट थर्टी एट के ऊपर मैंने इसको जो है वो डीसीए किया। Best artificial intelligence coin on Binance right now with very very low cap इससे ज़्यादा लो कैप कॉइन बाइनेंस के ऊपर एआई में कोई भी नहीं है। ये कॉइन आपके पास ग्राफिक कार्ड्स की आउटेज के ऊपर काम करता है, रेंडरिंग के ऊपर काम करता है, just like R N D R. और वीकली जोन में भी अगर आप इसको देखोगे तो ये काफ़ी अच्छी अपनी सपोर्ट जो है वो होल्ड करके बैठा हुआ है, ठीक है। लाइक अगर आप देखोगे तो इसी जोन से लास्ट टाइम ये निकला था और इसने तकरीबन हमारे पास फाइव डॉलर्स तक की रैली दी थी। करंटली अच्छे डिमांड जोन के ऊपर भी I think ये चल रहा है, तो yes it's going on a very smooth और काफ़ी अच्छा कॉइन है और ये भी डंप में ना गिरा नहीं, तो तुम इसको उठा सकते हो। And the second mid cap category is P H A, not P H B. P H A Phala network, Phala network का काम सेम है, ये को प्रोसेसर्स प्रोवाइड करता है जी पी यूज़ इंटेलेक्चुअल को और यहाँ पर ये रेंडरिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। साथ ही साथ इसका काफ़ी पुराना कॉइन है तो एक रेपुटेशन इसकी जो है वो बिल्ड है। काफ़ी अच्छे डिमांड जोन से ये भी जो है वो बाउंस हो रहा है, मैं यही चीज़ देख रहा हूँ और इसकी ट्रेंड लाइन बहुत अच्छी है। आप देखोगे मैंने मोस्टली वही कॉइन्स पिक किए हैं जो कि इतना गिरे नहीं, प्लस अपनी वीकली डिमांड जोन के ऊपर है। और लास्ट टाइम इन डिमांड जोन से इन्होंने तकरीबन अगर हम जाकर देखेंगे तो फाला ने थ्री एक्स भी दिया है और इसके बाद वापस से फाला ने इसी डिमांड जोन से हमारे पास जो है वो थ्री एक्स वापस किया। और अगेन करंटली फाला यहाँ से जो है वो बाउंस कर रहा है, काफ़ी लो सप्लाई, टीम एक्टिव है और काफ़ी अच्छा और पुराना रेपुटेटेड कॉइन है। इसके बाद लास्ट कैटेगरी जिसके अंदर अगर तुम्हें अपना पैसा समझ लो बहुत ज़्यादा रिस्क लेना है तो ये कैटेगरी तुम्हारे लिए बेस्ट है, जिसमें आता है पॉन्ड मार्लिन। और मार्लिन का ये सीन है कि इसको अभी अभी एआई कैटेगरी के अंदर ऐड किया है, क्योंकि मार्लिन जो है वो आ, ये भी आपके पास जो है वो एआई को प्रोसेसर्स के ऊपर इसने काम करना चाहिए वो स्टार्ट कर दिया और जेड के नैरेटिव के अंदर ही आता है। जेड के सिंक की चेन को इसने प्रॉपर सपोर्ट किया है और करंटली ये कॉइन ऐसा है जो कि एंटी बीटीसी है, मतलब मार्केट के हालात जब जब अजीब होते हैं ये कॉइन एक विक देकर आ जाता है। मतलब इस तरीके से ही जैसा आप देख रहे हो ये ब्रेकआउट के ऊपर होता है और ब्रेकआउट से कब ये निकल के एक ऐसी विक दे देता है पता नहीं चलता, क्योंकि ये कॉइन शिट कॉइन्स के अंदर आता है तो ये फोर्टी थर्टी परसेंट के रैंडमली विक देता रहता है। इसकी जो मेरी बाइंग है वो मैंने साफ साफ यहाँ पे मेंशन की हुई कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसको zero point one five seventy से मैंने उठाया हुआ है और यही कॉइन अभी वाहिद मुझे थोड़ा बेहतर प्रॉफिट जो है वो बाकी कॉइन से जो है वो दे रहा है, ठीक है। और करंट ये ब्रेकआउट के ऊपर है। अब इसके सेलिंग जोन्स भी मैंने मेंशन किए हैं, ये भी लाइव स्ट्रीम में मैंने बाय करवाया था तकरीबन zero point nineteen, zero point twenty five, तो मेरे पहले साल टारगेट के काफी ज्यादा करीब है। जी एच एस टी सबसे मेरा कह लो बाइनेंस के ऊपर अगर गेमिंग कॉइन्स में सबसे अच्छा कॉइन एक जी एच एस टी और एक बर्गर है। बर्गर का ये सीन है कि बर्गर थोड़ा सा हमारे पास उसका इवेंट चल रहा है और उसके अंदर हम यहाँ पे थोड़ी सी जो है वो थोड़ी सी यहाँ पे अगर आप कहेंगे तो मैनिपुलेशन एक्सपेक्ट कर रहा है। इसके बाद बर्गर भी अच्छा है, जी एच एस टी। अब देखो तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, या तो जी एच एस टी उठा लो या तो बर्गर उठा लो। जी एच एस टी क्यों? क्योंकि जी एच एस टी पूरे डंप में नहीं गिरा, प्लस अपना डिमांड जोन होल्ड करके बैठा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर अगर तुम देखोगे ट्रेंड लाइन होल्डेड है, इस डिमांड जोन से इसने मल्टीपल ऑफ टाइम तकरीबन मैंने काउंट किया तो इसने थर्टी सेवन टाइम्स हमें ये विक दी और इसकी जो विक होती है वो थर्टी थर्टी परसेंट की आराम से होती है, ठीक है। और अगर तुम चल के देखोगे पीछे चल के तो ये ब्रेकआउट की आपके पास एक रिट्रेसमेंट के ऊपर भी बैठा हुआ है, साथ ही साथ ब्रेकआउट कर रहा है। जी एच एस टी की टीम काफी एक्टिव है, ई आर सी चेन को भी लोग सपोर्ट करते हैं। इस जोन में इसका काफी वॉल्यूम है जो इसको नीचे नहीं जाने दे रहा। लास्ट टाइम इसी डिमांड जोन से इसने जो है वो बाउंस लिया था और एक इसने वाइल्ड रैली दी थी ऑलमोस्ट थ्री एक्स तक की, और सेम I am expecting now, क्योंकि ऑल्ट कॉइन्स अपने बॉटम पर है और ऐसे ऑल्ट कॉइन्स पिक करना जो कि बिल्कुल बॉटम है और अच्छा गेन हमें दे सकते हैं।
वो यही कॉइन्स हैं। तो इन कॉइन्स के ऊपर अपनी कृपया करके नजर रखना। बीटीसी के अंदर थोड़ा सा सावधान हो जाओ, क्योंकि बुलिश पैटर्न्स को, बेयरिश पैटर्न्स को देखकर अपने डिसीजंस मत चेंज करो, क्योंकि मार्केट आपकी ट्रेंड लाइन्स के ऊपर नहीं चलती, हमें दूसरी चीज़ों को देखना जरूरी है। Yes, fundamentals is good, but अभी हम टेक्निकल्स के ऊपर थोड़ा सा रिलाई करेंगे और देखना ये होगा कि 62 के अबव क्लोज करता है या नहीं, क्योंकि डबल टॉप का नेक लाइन भी वही और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन भी वही है। तो 62 के अबव अगर हम बीटीसी में क्लोज करते हैं तो हमारे पास एक अप ट्रेंड की भी शुरुआत हो जाएगी और एक्सपेक्टेड यही है कि मार्केट हमारे पास थोड़ा सा अच्छा मोमेंटम जो है वो हमें दिखा सकती है। By the way free Telegram, WhatsApp, ये Discord सर्वर सब ज्वाइन कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तुम सबके लिए, क्योंकि मैं थोड़ा सा बिजी हूँ तो मैं यहीं पे तुम लोगों को एक शॉर्ट अपडेट दे देता हूँ। तो अपना बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। भाई को मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।